गर्दासपर पुड़स देक ठानेदार ने अपनी करवाली ते नौजवान मुंडे नू मार के अपनी जिंद्गी बरबाद कर लिया लेकन मौके ते जेस कुडी ने ओनू कतल कारदे देख्या ओकुडी नूमी और अगवा करके फरार हो गया गर्दासपर पुड़स उस ठानेदार नू हुन लब्बन दे जतन कारी या और सब तो बड़ा स्वाला कि आखर उन्हें अपनी नौजवान पतनी ते नौजवान मुंडे नू क्यों मार या ते जेडी पेंड़ देवेच कुडी सी जेस कुडी ने कतल कारदे नू देख्या उन्हों मार नदी बजाए अगवा क्यों कीता इलाक्य दे वेच चर्चा पूरी तरह फैल चुकिया मौके दे गर्दासपर पुड़स दे सस्पी पहुंचे ने लेकिन हले तक उस ठानेदार नू गिर्फतार कांदे जेडिया कोश्या की तिया जारिया ने हले पुड़स न साल दसी जा रिया बेटा भलप्री सिंग जेदी उन्बर- зай renew साल दसी जा रिया औनों गोडी मार के दुना मापोत धा कतल कार देता एता के कार्दे अटिक रख्या पाल तू कुता भी गोल्या मार्क उन्स कतल कर दिता इस तो अंदाज्जा ल गाया जासज़ा के ठानेदार कि ना वहशी होएगा कि जिनने अपनी कारवाली भी मार देती मुंडा भी ते गेड़ा पाल तू कुता रख्या ओदा भी उन्हें गोलियां मार के कतल कर देता मौके दे गर्दास पर पुर्ज दे सस्पी भी पहुंच गे ने मामले दी जाँच शुरू हो चुकिया लेकर सबतों वड़ी स्वाल एक सामने उबर के आया के जिदो ए ठानेदर ने अपनी कारवाली ते मुंडेदा कतल कीता एक कुडी ने उन्हों कतल कर दे देख लिया कुडी नौजवान दसी जा रिया और उन्हों मारंदी बजाए उन्हों कुडी न्हों अगवा करके फरार हो गया जिस करके चर्चा शुरू हो चुकिया कि आखर वजा किया पूरा मसला किया मामला किया एस कटना दे मसलेद वेच पेंड़ पूमली दे सरपैंच परमजी सिंग ने दस्या के उन्हों सूचना मिली सी के पेंड़ वेच रहिंदे एक ठाने दार एसा इपपिंदर सिंग ने अपने कारवेच अपनी सर्वस राइफल देनाल पहला पतनी दा कतल कीता फिर बेटे दा कतल कर दिता उस तो बाद दोना दा कतल कारतों बाद भी उन्हें अपने कारवेच रख्या पातू कुत्ता भी गोलियां मार के मार दिता जदो इसने एक अतल कार्यासी का वरवारदात नो जाम दिता उस समय पेंड़दी लड़की नो उसनों देखिया ओ ठानेदार उस लड़की नो अगवा करके अपनी गड़ीच पाके फुरार हो गया और उस बाद पुर्स मौके ते पहुंच दिया परतार शुरू हो चुकिया लेकन हले तक ओठानेदार गिर्फतार नहीं हो सकया दुझे पासे सरपैंच दास देने के इसका टनाल पूरे पेंड़वेच दैश्यदा महौल पुरी तरह फैल चुका गा लोग डर चुके ने और पेंड़वाले मांग करेने के इसनु तरुन तो गिर्फतार करना चाहिएदा इस बंदी खोद मौके ते जाच परताल करने गुर्दासपुर दे सस्पी रीश्क मारदाय में भी पहुंचे पुर्ष पारट यां विरवाना कर देती हैं कि यहनी उनना दस्या के अपनियोंने सरवसराइफल ना ली पहला पतनी तो फिर बेटे दा कतल कीता कतल दी वज़ा किया हले तक इसे जांच दे विचे गल सामने ने आई कि उन्हें क्यों एड़ा वड़ा कारणामा कीता कि अपना ही कारों ने उजाड़ दिया इस बंदी पुर्सक दे सस्पी कहें दे ने कि जांच तो बाज पता लगेगा कि आखर कतल दी वज़ा किया और एवी एक जांच दा पहलू कि आखर उस लड़की नोंने गवा क्यों किता जे उन्हें सबूत मटोने सी तकी उस लड़की दा भी उकतल कर सकदा गा सी और दुज्या नेडले तेडले जड़े उथे एरिया दे वेचे सीसी टीवी कैमरे लगे ने उन्हादी भी परताल किती जारी लेकन बहुत वड़ा एक ठानेदार ने गल्त कारणामा किता गल्त कदम चुकिया अपने परवार नों ही निमारा बलके खुद भी उजाड ले अपने आपने आपनों पूरा टबर उजाड ले आगा किवे पहला अपनी पत्नी दा कतल कीता गोलिया मारके फिर अपने बेटे दा और हवानियत दे यह हद इतने तक होगी कि दोना माप पो तेदा कतल कर तो बाद कार चपाल तो कुते दा भी कतल कर देन दागा और यह सब तो वड़ा के हवानियत दा एक वड़ी मसाल और जिस लड़की ने देखा उस लड़की नूमी अगवा कर लें दागा उने इस मसले चे पेंड़ चे दैश्यता फैली हो इया पुर्स पहुंच चुकी या लेकन हले ता के जड़ा दोशी ठाने दारा उनों पुर्स गिरिफतार नहीं कर पाई लेकन पेंड़ वाले भी इ्मांकारी ने सरपेंचनें भी और हले ता के उस लड़की देड़े करवाले गार मिया तै लिकन लड़की जड़ी जड़ी नौज्वान दसी जारी है देख देखना है कि एड़ा हवानियत दा छी ठाणीदारा जो हवान बांचुका जिसने पहला अपनी पत्नी दा गतल कीता फिर बेटे दा कीता, फिर कुटे दा किता गा निलग वजा कीया और सर्वस रैफल कीया दी लाइसेस सी डपार्डमेंट ने इनू दिती सी एवी जांच दाविशा और देख देयां कि काता के रूपी पुर्स देहत काबू होंदाएगा लेकिन फिलाल इस ठाणेदार ने अपना ही परवार अपने हती कतल किता अपना ही परवार आप उजार देता है फिलाल तुसे इसे तरह देख देख देरो ABC पंजाब का डबहु बहुत शुक्रिया